हेलो फ्रेंड्स, सर्दी की जल्दबाजी में सुबह लेंथी नाश्ता बनाना किसी को भी पसंद नहीं है। हर कोई सोचता है पाँच मिनट में ऐसा नाश्ता बन जाए जो झटपट बने और बिना तैयारी के बने। तो आज की रेसिपी है ना पूरी, ना कचौरी, ना पकोड़ा और ना ही टिक्की, कुछ डिफरेंट। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं इस डिफरेंट सी रेसिपी को और सिर्फ पाँच मिनट में। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया आधा कप सूजी। सूजी हमें यहाँ पर बारीक वाली लेनी है। अगर बारीक वाली सूजी ना हो तो ग्राइंडर में आप एक से दो बार पल्स मोड पे चला के इसे थोड़ा सा बारीक कर लीजिए। आधा कप के हिसाब से हम यहाँ पर लेंगे दो चम्मच बेसन। बेसन डालने से नाश्ते का जो टेक्सचर है वो बहुत स्मूथ हो जाएगा और रेसिपी भी हमारी हेल्दी हो जाएगी। जिस कटोरी या कप से हमने सूजी लिया था उसी के माप से मैंने यहाँ पर छाछ या लस्सी, जो भी आपके यहाँ कहते हो, वो ऐड किया है। ये पूरी तरह ऑप्शनल है। अगर छाछ या लस्सी ना हो आपके पास तो आप यहाँ पर आधा कप पानी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर देना है अच्छे से मिक्स, यानी इसको बहुत अच्छे से फेंट लेना है। अभी ये जो मिक्सचर है ये काफ़ी गाढ़ा है, यानी इसका जो टेक्सचर है वो काफ़ी गाढ़ा है, पर कोई दिक्कत नहीं है। इस स्टेज पर हम यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ऐड कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है हरी प्याज के पत्ते। आप यहाँ पर बीन्स वगैरह, गाजर वगैरह कुछ भी अपनी पसंद की सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। साथ में एक प्याज लिया है बारीक चॉप करके और साथ में ही लिया है एक टुकड़ा मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च का बारीक कट कर कर। सब्जियों की मात्रा आप अपने हिसाब से घटा या बढ़ा भी सकते हैं, तो मैं थोड़ा-थोड़ा ही सारी सब्जियां ऐड कर रही हूँ। एक से दो हरी मिर्ची बारीक कट कर कर ली है, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप मिर्ची या तो कम डालें या स्किप भी कर सकते हैं। अब सब्जियों को इस मिक्सचर में हम यहाँ पर बहुत अच्छे से मिक्स दे देंगे। जैसे कि आपको देखने से लग रहा है कि मिक्सचर अभी काफ़ी गाढ़ा है, तो हमें इसको अभी ऐसे ही मिक्स करना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। बहुत कम मसालों के साथ बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता बनता है ये। और एक चौथाई चम्मच ही साथ में डाल देंगे हम यहाँ पर कच्चा जीरा और या खड़ा जीरा। उसके बाद बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है, कह सकते हैं तीन से चार चम्मच पानी डालना है, क्योंकि हम इस नाश्ते को बनाने के लिए ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं लगेगा, क्योंकि हमने पहले भी मट्ठा यूज किया है। आपके पास दही हो तो आप हल्का सा दो चम्मच दही भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप पानी से इस मिक्सचर को बना सकते हैं। बस मिक्सचर की आप यहाँ पर कंसिस्टेंसी देख लीजिए, इतनी ही होनी चाहिए, इससे ज़्यादा रनी या पतली नहीं होनी चाहिए, नहीं तो जो हमारा नाश्ता है वो अच्छे से नहीं बनेगा। सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट देंगे, क्योंकि सूजी हमने इसमें डाली है तो सूजी को थोड़ा फूलने में टाइम लगता है। तो दो से तीन मिनट में ये देखिए जो हमारा ये मिक्सचर है ये काफ़ी हल्का हो गया है, काफ़ी हल्का फ्लफी हो गया है, सूजी फूल चुकी है। और अगर आप इस मिक्सचर को पानी के साथ बना रहे हैं तो लास्ट में आप यहाँ पर एक पिंच खाने वाला बेकिंग सोडा डाल सकते हैं। मैंने मट्ठे से बनाया, यानी मैंने इसमें लस्सी ऐड की है तो मैं नहीं डाल रही हूँ। दोनों में से एक चीज़ आप यूज़ कर लें। बस इस मिक्सचर को आप एक बार इस तरीके से मिक्स करने के बाद आप एक चम्मच सेट कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच सेट कर ली है।
उसके बाद दो चम्मच भर भर कर मैं इस तरीके से यहाँ पर तेल को पहले अच्छे से गर्म कर लूँगी एक पैन में और इस तरीके से डाल दूँगी। शेप ही अपने आप ले लेगा, शेप की आप कोई भी इसमें टेंशन मत कीजिए। और बहुत स्मूथ और बहुत फ्लफी नाश्ता बनता है। आज से पहले शायद ही आपने इस नाश्ते को बनाया हो। साइड में हल्का सा झरनी से आप ऊपर से भी यहाँ पर तेल डाल देंगे तो ये ऊपर से भी नाश्ता पकना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि इस नाश्ते में हमने सूजी का इस्तेमाल किया है तो हमें इसे जल्दी ही पलटना पड़ेगा, नहीं तो ये नीचे से ज़्यादा सिक जाएगा। बस पलटिएगा आप थोड़ा सावधानी से।
जाएगा।
तो यहाँ पर हमने इस नाश्ते को पलट लिया है और दूसरी साइड से भी हम इसको ऐसे ही कलर आने तक सेक लेंगे। यह नाश्ता बहुत जल्दी बनता है, बहुत जल्दी सिक जाता है, ना तो ये ज़्यादा तेल ऑब्जर्व करता है। और आप टाइम देख के पाँच से दस मिनट के अंदर इस नाश्ते को झटपट सुबह की जल्दबाजी में तैयार कर सकते हैं। आप इसको ब्रेड के बीच में रखकर भी खा सकते हैं या फिर इसको ऐसे भी खाएंगे तब भी ये बहुत टेस्टी लगेगा। और यकीन माने दोस्तों, बिल्कुल न्यू रेसिपी और बहुत कुरकुरा नाश्ता है, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं। छोटी मोटी भूख में शाम को चाय के साथ भी आप इसको बना कर खा सकते हैं। तो इस नाश्ते की रेसिपी में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर दीजिएगा, आपके लाइक से मोटिवेशन मिलता है। और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप चैनल पर नए आए हो तो। मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.